गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं rajesh badariya, आपका दोस्त, फिर से आपके लिए डे 10 का Crash course लेके आ गया हूं। हम कर रहे हैं 30 डेज Crash course, जिसके अंदर SET NET का कोर्स हम करने वाले हैं। रिसेंट कुछ 2-3 दिन के लिए कोर्स के मैं वीडियो नहीं डाल सका क्योंकि फैमिली हेल्थ इश्यू हो गया था, पर अब मैं वापस आ गया हूं और सारी सीरीज में कंप्लीट करने वाला हूं। Computer Network हमने ख़त्म कर दी है, DBMS हमने चालू कर दी है और आज DBMS का आपका सेकंड वीडियो है। उससे पहले मेरे जो न्यू व्यूअर्स हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, जो ये वीडियो है उसके लास्ट जो डिस्क्रिप्शन है उसके अंदर आपको एक लिंक मिलेगा जिसके अंदर आपको कुछ टेस्ट दिए जाएंगे। तो वो जो टेस्ट जो क्वेश्चन आप ज़रूर सोल्व करें, इससे आपकी प्रिपरेशन के बारे में पता चलेगा। और उसी के साथ एक और इन्फॉर्मेशन है जो हमारे सारे व्यूअर्स हैं उनके लिए, मैंने जो SET NET की paper first and paper second की साथ में कंबाइंड टेस्ट सीरीज़ लॉन्च कर ली है, टेस्ट सीरीज़ लॉन्च कर दी है। जो मेरी ऐप है computer for quant, computer for quant के ऊपर उपलब्ध है। उसके अंदर मोर देन 240 टेस्ट अवेलेबल है विथ सॉल्यूशंस। जी हाँ, विथ सॉल्यूशंस अवेलेबल है। साथ में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिलेंगे। तो अगर आप सही में मेहनत से दिल से तैयारी कर रहे हैं तो उस टेस्ट को आप ज़रूर लीजिए और उनको सोल्व कीजिए। देखिए, टेस्ट सीरीज़ करने से ही आपकी स्किल बढ़ेगी, क्वेश्चंस देखने से ही आपको पता चलेगा किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं पेपर के अंदर। ओके, <coughs> टेस्ट सीरीज़ आपको ज़रूर लगानी चाहिए। <coughs> तो <coughs> सॉरी, तो शुरू करते हैं हम DBMS के अंदर सेकेंड पार्ट जो हम पढ़ने वाले हैं। हमने कल जो डिस्कशन किया था मॉडल्स के बारे में डिस्कशन किया था, आज हम मॉडल्स के आगे पढ़ेंगे। तो आज हम जो मॉडल के अंदर पढ़ने वाले हैं वो है हमारा एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल। कौन सा मॉडल? एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल, ठीक है, ER model, ER model, ER model, इनके बारे में हम वन बाय वन देखने वाले हैं। Crash course है इसलिए हम इम्पोर्टेंट चीज़ों को ज़्यादा ध्यान देंगे। तो इसके अंदर दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट है आपके एंटिटी। सर ये एंटिटी क्या होती है? एंटिटी होती है any real world object. Entity is a real world object, real world object. Sir समझ में नहीं आया, इसका मतलब है ऐसे भी कोई चीज़ जिसके बारे में आप डिटेल के अंदर कुछ बताना चाहते हो, जैसे आपकी बुक हो गई, स्टूडेंट हो गया, ओके, कोर्स हो गया, एम्प्लॉय हो गया, आपकी बाइक हो गई, कार हो गई, ये सारी की सारी क्या बन जाएगी? एंटिटी बन जाएगी, जिसके बारे में मैं फीचर्स बता सकता हूँ। बाइक हो गई, बाइक कौन से कलर की लेनी है, क्या सीसी की लेनी है, एवरेज क्या होना चाहिए, किस रेंज की होनी चाहिए, ऐसी कोई भी सी भी चीज़ जिसके मैं फीचर्स बता सकता हूँ, उन सबको आप क्या बना सकते हो? एंटिटी। एंटिटी के बाद फिर इसके अंदर आता है आपके पास एट्रीब्यूट। देखिए हम किसके अंदर पढ़ रहे हैं? ER मॉडल के अंदर। किसके अंदर? ER मॉडल। इसको हम ERD भी बोलते हैं, एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम। तो तीन इंपॉर्टेंट यूनिट है इसकी। ओके, एंटिटी, एट्रीब्यूट। एट्रीब्यूट क्या होता है? Are attributes are properties hold by entity, या कह सकते हो कि एंटिटी की जो प्रॉपर्टी बताता है उसे हम क्या बोलते हैं? एट्रीब्यूट बताते हैं। जैसे एग्जांपल में यहाँ से स्टूडेंट ले लेता हूँ, तो ये रहा आपका स्टूडेंट। स्टूडेंट के क्या क्या चीज़ें चाहिए हमें, तो उसका रोल नंबर, उसका नेम, उसका जेंडर, उसने किस कोर्स के लिए अप्लाई किया है, या उसका एड्रेस, उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो ऐसी कोई सी भी चीज़ जो एंटिटी की प्रॉपर्टीज बताता है उसे मैं क्या बोलता हूँ? एट्रीब्यूट बोलता हूँ। और सर और उदाहरण बताइए, और उदाहरण होते हैं जैसे ये बाइक है आपकी, ओके, शायद बाइक मुझसे गड़बड़ बन गई है, है ना, साइकिल बन गई। चलिए तो साइकिल ले लेते हैं। तो साइकिल की प्रॉपर्टीज भी इसके टायर पतले आएंगे, चौड़े आएंगे, गियर वाली साइकिल एक, बिना गियर वाली साइकिल एक, ओके। तो ये सारी क्या होगी? एट्रीब्यूट्स हो गए। साइकिल तो हो गई एंटिटी, और इसकी जो प्रॉपर्टीज है, फीचर्स है, वो क्या हो गए आपके? एट्रीब्यूट्स हो गए। DBMS को हम क्या करते हैं? रियल वर्ल्ड से कनेक्ट करके फिर इसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। फिर क्या हो गया आपके? रिलेशनशिप। क्या हो गया आपके पास? रिलेशनशिप। रिलेशनशिप का मतलब संबंध ही गए, ओके। इसका मतलब एसोसिएशन। रिलेशनशिप का मतलब क्या होता है आपके? एसोसिएशन या कनेक्शन, संबंध क्या है भाई, संबंध अगर दो एंटिटीज है उनके बीच में संबंध क्या है। एग्जाम्पल से आप ले सकते हो स्टूडेंट और कोर्स, स्टूडेंट और कोर्स। तो स्टूडेंट क्या परचेस करेगा? कोर्स परचेस करेगा। आई बात नहीं समझ में? तो इनके बीच में क्या क्या संबंध है? तो कोर्स बहुत तरह के हो सकते हैं, स्टूडेंट भी अलग अलग सेक्शन के अलग अलग हो सकते हैं, मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, किसी की हाइट ज़्यादा हो सकती है, किसी कम हो सकती है, एज क्या हो सकती है। तो इनके बीच में क्या संबंध है? फर्स्ट स्टैंड में पढ़ रहा है, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, ओके। तो ये रिलेशनशिप है इनके बीच में। तो ये जो कुछ थी, ये जो आपके एट्रीब्यूट्स है उसकी कुछ इंपॉर्टेंट आपके पास टर्म्स थी, एंटिटी, एट्रीब्यूट्स और रिलेशनशिप। चलिए अब हम आगे चलते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सर कैसे क्वेश्चन आते हैं? डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, आपको बोल देंगे बुक क्या है, एंटिटी है, एट्रीब्यूट और रिलेशनशिप आपको बताना पड़ेगा, ओके, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं। अब हम नेक्स्ट चल रहे हैं, उससे पहले थोड़ा स्पेस क्रिएट कर लिया जाए। उम्मीद है आपको सीरीज़ अच्छी लग रही होगी, आप एंजॉय कर रहे होंगे। देखिए पढ़ना तो पड़ेगा, अगर मुझे नहीं लगता आप शुरुआत में हो सकता है बोरिंग लग रहा हो आपको, पर अगर आप one by one step by step अगर आपने मेरे वीडियो देखे होंगे तो अब आपको मज़ा आने लग गया होगा। क्योंकि देखिए दिमाग है, दिमाग को वो लोड वाली चीज़ें लेना पसंद नहीं, उसको तो सिर्फ बिल्कुल सिंपल सिंपल चीज़ें पसंद आती है, ओके। तो थोड़ा बहुत तो पढ़ना पड़ेगा अगर आपने ठान ही लिया है कि मुझे कुछ करना है ज़िंदगी में। टाइप्स ऑफ एट्रीब्यूट्स, और सभी जने यही पढ़ रहे हैं, है ना भाई। सक्सेसफुल होने का यही तरीका, रास्ता यही है, आपको इस रास्ते से तो गुजरना ही पड़ेगा एक बार। अब इसके अंदर से किस तरह क्वेश्चन आते हैं, तो टाइप ऑफ एट्रीब्यूट्स के ऊपर क्वेश्चन आते हैं।
सर कौन कौन से तरह के हैं? तो टाइप ऑफ एट्रीब्यूट्स है आपके पास कंपोजिट वर्सेस सिंपल, सेकंड आपके पास हो गया multi valued versus single valued, third आपके पास हो गया स्टोर्ड वर्सेस डिराइव्ड, फोर्थ हो गया आपके पास कॉम्प्लेक्स। ये आपके एट्रीब्यूट्स के टाइप्स, हमने एट्रीब्यूट्स पढ़े थे ना, हमने जो एंटिटी की प्रॉपर्टी बताते थे उनके अंदर भी फर्दर कैटेगराइज किया गया है। तो हम ऐसा करते हैं कि एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं, तो इन सबको मैं एक एग्जांपल से आपको अच्छे से बता पाऊंगा। तो मान लीजिए ये कोई आपका एम्प्लॉय है, ओके, एम्प्लॉय की जगह आप लीजिए स्टूडेंट ले लीजिए, तो आपको थोड़ा सा फीलिंग ज़्यादा आएगी, है ना, कि आप स्टूडेंट हो ना, स्टूडेंट मैं भी हूँ, है ना, आप ही नहीं, जब तक पढ़ेंगे तब तक स्टूडेंट ही रहेंगे, स्टूडेंट, ओके। और ये हो गया आपके स्टूडेंट का रोल नंबर, ठीक है, और ये हो गया स्टूडेंट का नेम, ये हो गया उसका फर्स्ट नेम, ये हो गया मिडल नेम, ये हो गया उसका लास्ट नेम, ओके। फिर ये हो गया उसका मान लीजिए फ़ोन नंबर, फ़ोन नंबर के दो, मोबाइल नंबर के दो। खैर आजकल तो सर आप किसी के एलिप्स बना रहे हो, डबल एलिप्स बना रहे हो, क्या कर रहे हो समझ में नहीं आ रहा है। भाई शांति रखो, सब समझ में आ जाएगा ना, बस आप मेरे साथ रहो, थोड़ा सा फीडबैक देते रहो कि सर यहाँ यहाँ आपने पढ़ा है, अच्छा समझ में आया, यहाँ से थोड़ा और एग्जांपल दीजिए तो मैं इसको और अच्छे से करने की कोशिश करूँगा, है ना। फीडबैक बहुत ज़रूरी है भाई। देखिए ये हो गया आपका एड्रेस। तो देखिए मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहले हम ले लेते हैं कंपोजिट। अब यहाँ पे कंपोजिट कौन सा है? ऐसा एट्रीब्यूट जो एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट से मिलके बना हो। कौन सा है वो? ये रहा। तो ये जो एट्रीब्यूट है आपका कौन सा है? कंपोजिट। कौन सा है? कंपोजिट। नेम किससे बना है? फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। और इसको हम क्या बोलेंगे? सिंपल एट्रीब्यूट। क्या बोलेंगे हम? सिंपल एट्रीब्यूट, ठीक है। ये हो गया आपका सिंपल एट्रीब्यूट, जिसको और ज़्यादा टुकड़ों में डिवाइड नहीं किया जा सकता, ठीक है। देखिए बिल्कुल सिंपल चीज़ है, अगर एक से ज़्यादा सिंपल एट्रीब्यूट से मिलके बना है वो हो गया आपका कंपोजिट, और कंपोजिट एक से ज़्यादा सिंपल एट्रीब्यूट से बनके मिलके बना होता है, ओके। फिर देखिए मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट, ये ध्यान रखना, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट को हमेशा हम डबल एलिप्स से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? डबल एलिप्स से। सर मल्टी वैल्यूड का मतलब क्या हुआ? मल्टी वैल्यूड नाम से पता चल रहा है ऐसा एट्रीब्यूट जिसकी एक से ज़्यादा वैल्यू हो सकती है। क्या किसी व्यक्ति के पास दो फ़ोन नंबर नहीं हो सकते? हो सकते हैं, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, रखते हैं ना बिजनेस वाले। ओके, तो जिसके पास एक से ज़्यादा फ़ोन नंबर उसे हम क्या बोलेंगे? मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट। मान लीजिए बाइक है, एक स्टूडेंट के पास एक से ज़्यादा बाइक है, तो वो जो एट्रीब्यूट क्या हो जाएगा आपका? मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट हो जाएगा। ओके, सिंगल वैल्यूड क्या हो गया? ऐसे एट्रीब्यूट जो सिर्फ सिंगल वैल्यू देता है, जैसे रोल नंबर हो गया, फर्स्ट नेम हो गया, आपका एज हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, जिसकी एक वैल्यू होगी, आधार नंबर हो गया, एक वैल्यू होगी, उसे हम क्या बोलेंगे? सिंगल वैल्यूड एट्रीब्यूट। ध्यान रखना आपस के अंदर ये मिक्स भी हो सकते हैं, simple value attribute single valued भी हो सकता है और सिंगल वैल्यूड एट्रीब्यूट सिंपल भी हो सकता है, ध्यान रखना। ओके, ऐसा कोई फिक्स बाउंड्री नहीं है। थर्ड देखते हैं स्टोर्ड वर्सेस डिराइव्ड। सबसे पहले स्टोर्ड के ऊपर आ जाइए। स्टोर्ड एट्रीब्यूट, स्टोर्ड एट्रीब्यूट वो एट्रीब्यूट होता है जिसे हम मैनुअली एंटर करना पड़ता है। कैसे एंटर करना पड़ता है? मैनुअली। मैनुअली का मतलब किसी व्यक्ति की या किसी स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ हमें खुद को डालनी पड़ती है। ओके, तो उसे क्या बोलेंगे हम? मैनुअली एट्रीब्यूट। एक्चुअली ये रेफरेंस के साथ है। आप बोलोगे सर रोल नंबर भी हम मैनुअली डालते हैं, चलिए रोल नंबर छोड़िए, नेम भी हम मैनुअली डालते हैं, फ़ोन नंबर भी हम मैनुअली डालते हैं। अरे भाई सुनो तो सही, आगे क्या कह रहा हूँ। स्टोर्ड एट्रीब्यूट के साथ डिराइव एट्रीब्यूट जुड़ा है, इस एट्रीब्यूट से क्या आप डिराइव कर पा रहे हो, तो उस रेफरेंस में ये तो हो गया आपका स्टोर्ड एट्रीब्यूट और एज हो गया आपका डिराइव्ड एट्रीब्यूट। सर कहने का क्या मतलब? कहने का मतलब ये है कि आपको पूछा जाएगा कि आपकी एज क्या है, तो आप कैसे बताओगे? आपको कौन से एट्रीब्यूट की ज़रूरत है? ऑब्वियसली बात है आपको डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत होगी, तो डेट ऑफ बर्थ क्या हो गया आपका स्टोर्ड एट्रीब्यूट और एज क्या हो गया आपका डिराइव्ड एट्रीब्यूट। डिराइव्ड एट्रीब्यूट को हम डैश इलिप्स से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डैश इलिप्स से रिप्रेजेंट करते हैं, ये ध्यान रखना आप बात। ओके, तो कंपोजिट हो गया, सिंपल हो गया, मल्टी वैल्यूड हो गया, सिंगल वैल्यूड हो गया, स्टोर्ड हो गया और डिराइव्ड हो गया। सर कॉम्प्लेक्स एट्रीब्यूट कौन सा है? ध्यान रखना है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से डायरेक्ट, आपको डायरेक्ट दे दिया जाएगा एज किस तरह का एट्रीब्यूट है। और क्या हो सकता है आप मेरे को बताओ, डिराइव एट्रीब्यूट और क्या हो सकता है? कोर्स ड्यूरेशन, भाई कितना टाइम हो गया आपको स्कूल में पढ़ते हुए, तो कोर्स ड्यूरेशन, सॉरी इसको मैंने क्या कर दिया, उससे कर दिया है ना, इसको आपको किससे करना है, डेट से। तो सर ये ड्यूरेशन निकलेगी कहाँ, इसके लिए आपको क्या होना चाहिए, स्टार्ट डेट। भाई आपने कोर्स कब चालू किया, तो ये इस केस में क्या हो गया आपका स्टोर्ड एट्रीब्यूट, और इसके लिए डिराइव्ड कौन सा हो गया, ये डिराइव्ड एट्रीब्यूट हो गया। देखिए सारी चीज़ें रेफरेंस से वर्क करती है ना। एड्रेस अब देख लिए, एड्रेस आपका क्या हो सकता है, करंट एड्रेस हो सकता है, और क्या हो सकता है आपका? परमानेंट एड्रेस हो सकता है, करंट एड्रेस हो सकता है, परमानेंट एड्रेस हो सकता है। ओके, और करंट एड्रेस के अंदर क्या हो सकता है आपका? मकान नंबर, फिर स्ट्रीट, फिर डिस्ट्रिक्ट, फिर स्टेट। ये चीज़ वापस हो सकती है, मकान नंबर, स्ट्रीट, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट। तो यहाँ चीज़ देखिए, ये तो हो गया आपका मल्टी वैल्यूड। क्या हो गया? मल्टी वैल्यूड। एक ही एड्रेस के ऊपर आपके पास एक से ज़्यादा एड्रेस अवेलेबल है, करंट और परमानेंट। और फिर करंट के अंदर भी आपके पास अलग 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 सब सेक्शन है। क्या हो गया? सब सेक्शन, मतलब ये वाला क्या हो गया आपका? कंपोजिट। समझ में आ रही बात? तो ये चीज़ मिलके क्या बना रही है आपकी, ये चीज़ मिलके आपको क्या बना रही है? मल्टी वैल्यूड। क्या बना रही है? मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट। भाई एड्रेस की एक से ज़्यादा वैल्यू है ना, करंट भी है, परमानेंट भी है, और मकान नंबर, स्ट्रीट, डिस्ट्रिक्ट, ये सब मिलके क्या बना रहा है आपका? कंपोजिट एट्रीब्यूट बना रहा है। क्या बना रहा है? कंपोजिट। इन दोनों को मिलके हम क्या बोलेंगे? कॉम्प्लेक्स। तो ध्यान रखना जो आपका कॉम्प्लेक्स एट्रीब्यूट है वो आपका किससे बना होता है? एक तो आपके multi valued attribute plus composite attribute. Okay, multi valued attribute और कंपोजिट एट्रीब्यूट। मेरे ख्याल से टाइप्स ऑफ एट्रीब्यूट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आज के बाद आप ये चीज़ नहीं भूलने वाले हैं। ओके, चलिए और हम आगे चलेंगे तो बार बार एग्जाम्पल्स आएंगे, आप समझते रहेंगे। यहाँ पे एक चीज़ और है इम्पोर्टेंट, यहाँ पे मैं यही बता देता हूँ, ठीक है। इस चीज़ को हम अलग तरीके से भी रिप्रेजेंट करते हैं यूएमएल के इस डायग्राम के हिसाब से, तो आप यहीं देख लीजिए। इस चीज़ को मैं कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, इसको मैं यहाँ लिखूँगा स्टूडेंट। यहाँ एक बार क्वेश्चन भी आया हुआ है, है ना। तो जो भी एंटिटी का नाम है सबसे पहले लिखूंगा मैं, फिर एक लाइन खींच लूँगा पूरी, और उसके बाद मैं क्या लिखूंगा, जो भी अदर आपके एट्रीब्यूट है उनको लिख लूँगा। मान लीजिए मैंने लिख लिया यहाँ पर रोल नंबर, ठीक है। एट्रीब्यूट को मैं कहाँ लिखूंगा, जो आपका फर्स्ट जो पोर्शन है उसको छोड़ के, फर्स्ट जो पोर्शन के अंदर नाम आएगा वो आपकी एंटिटी का आएगा, और उसके बाद जो नाम है वो सब आपके क्या हो जाएंगे, एंटिटी के। इसके अंदर भी एक चीज़ आपको ध्यान देनी है, मल्टी वैल्यूड जो आपका एट्रीब्यूट है, ओके, जो आपका मल्टी वैल्यूड जो एट्रीब्यूट है उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे इन्वर्ट, ये क्या बोलते हैं, कर्ली ब्रेसेस के अंदर। जैसे अभी आपका मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट कौन सा है, फोन नंबर, और जो डिराइव एट्रीब्यूट है उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे ब्रेसेस के अंदर, स्क्वायर ब्रेसेस। जैसे यहाँ पे कौन सा है आपके एज, ये ध्यान रखना है। तो ये नोटेशन कई बार पूछ लिया जाता है कि मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं यूएमएल के इस डायग्राम के अंदर। ओके, तो उसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट को कर्ली ब्रेसेस, और डिराइव्ड एट्रीब्यूट को किससे रिप्रेजेंट करेंगे हम, ब्रैकेट, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। ओके, तो यहाँ से जो क्वेश्चंस बनते थे वो मैंने आपको सारे बता दिए हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब हम इनके क्या पढ़ेंगे, रिलेशनशिप के बारे में। क्या पढ़ेंगे, रिलेशनशिप के बारे में। मेरे साथ बने रहना है आपको लास्ट तक, बहुत कुछ आप सीखने वाले हो। विश्वास रखो मेरे ऊपर आप, पर आपको पढ़ना पड़ेगा। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से साथ साथ चलते रहो, है ना। और आपको पता ही है कि इसकी जो पीडीएफ है आपको कहाँ मिलेगी, मेरे Telegram चैनल। कहाँ मिलेगी, Telegram चैनल के ऊपर। किस नाम से, इसी नाम से, computer4quant। किस नाम से, computer4quant नाम से है। वहाँ से आपको इसकी Telegram अवेलेबल हो जाएगी। रिलेशनशिप की अगर हम बात करें तो रिलेशनशिप होते हैं इसके one to one, one to many, many to one और मेनी टू मेनी। तो वन बाय वन हम पढ़ने वाले हैं। रिलेशनशिप का मतलब क्या हो गया, टेबल्स के बीच में या एंड, चलिए अभी तो टेबल्स के ना, अब हम कह सकते हैं आगे आगे आप पढ़ोगे एंटिटी के बीच में क्या रिलेशनशिप है, उसको किस तरीके से हम शो करेंगे, वो चीज़ हम इसके अंदर देखने वाले हैं। ओके, और बता दूं ये सारी चीज़ें मैंने क्वेश्चन के थ्रू पढ़ा रखी है। जो मेरी जो प्ले लिस्ट है, क्या है, प्ले लिस्ट, जिसके अंदर basic Computer Instructor 5000 question नाम की एक सीरीज है। उसके अंदर DBMS के अंदर मैंने क्वेश्चन के थ्रू ये सारे टॉपिक कवर करा रखे हैं। अगर आप ये पढ़ रहे हैं तो उन क्वेश्चंस को ज़रूर कीजिए, आपको सब कुछ याद हो जाएगा। ओके, उस वीडियो को, वो प्लेलिस्ट है, उसको आप ज़रूर देखिए, है ना। चलिए, और अगर अभी तक आप देख रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दो यार, बहुत मेहनत लगती है, लाइक तो कर ही सकते हो यार, लाइक कर दो प्लीज़, और सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को। रिलेशनशिप देखिए, फर्स्ट जो हमारे पास है वो है वन टू वन। तो देखिए यहाँ से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे तो मैं आपको एक ही बार में बता दूंगा, है ना। डिटेल पार्ट के अंदर हम नहीं जा पाएंगे क्योंकि हमारे पास समय कम है, तो जिस तरीके से भी क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, है ना। तो वन टू वन हम कैसे समझेंगे, एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। मान लीजिए ये आपकी एक एंटिटी, एंटिटी को हम हमेशा रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करेंगे, रेक्टेंगल से, ओके। और ये आपका एक डायमंड है, क्या है, डायमंड। तो डायमंड को हम रिप्रेजेंट करेंगे, सॉरी रिलेशनशिप है जिसको हम डायमंड से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। वर्क्स फॉर एम्प्लॉय किसके लिए काम कर रहा है, एक डिपार्टमेंट के लिए। तो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, कुछ डिपार्टमेंट है, विभाग है जिसके अंदर कुछ कर्मचारी काम करते हैं, ओके। तो मोस्टली मैं ये एग्जांपल लेने वाला हूँ हर जगह, तो इसको आप दिमाग के अंदर एक आइडिया रखिए कि एक विभाग है, एक कंपनी है जिसके अंदर कुछ कर्मचारी काम कर रहे हैं, उस कंपनी को मैं डिपार्टमेंट बोल रहा हूँ और जो कर्मचारी उनको मैं एम्प्लॉय बोल रहा हूँ, ओके।
तो यहाँ पे इनके बीच में रिलेशन दे रखा है one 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 का मतलब है एक एम्प्लॉय एक ही डिपार्टमेंट के अंदर काम कर सकता है, और क्या मतलब है, एक डिपार्टमेंट के अंदर एक ही एम्प्लॉय हो सकता है। आई बात समझ में? ये वन वन का मतलब है। फिर यहाँ देखिए, अगर आपको कहीं यहाँ पे ऐसे डबल लाइन नजर आए, अगर आपको ऐसे डबल लाइन नजर आए, इसका मतलब क्या है, टोटल पार्टिसिपेशन। क्या मतलब है, total participation. Total participation, total participation का मतलब ये होता है इस डिपार्टमेंट एंटिटी के अंदर जितने भी डिपार्टमेंट है, मान लीजिए department excise department, DoIT department, PW department, PHED department, उन सब के लिए एक एक एम्प्लॉय होगा ही होगा। ये इसका मतलब है। ओके, कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर अगर चार डिपार्टमेंट है तो चारों के लिए कम से कम यहाँ पे मान लीजिए दस एम्प्लॉय है, तो इन सारे डिपार्टमेंट के लिए कम से कम एक एम्प्लॉय यहाँ से होगा ही होगा। पर यहाँ जो एम्प्लॉय है वो ज़रूरी नहीं कि उन सबको एक डिपार्टमेंट मिला ही होगा। यहाँ पे जो बाकी छः एम्प्लॉय है वो खाली भी बैठे रह सकते हैं। समझ में आ गई बात? ठीक है। टोटल पार्टिसिपेशन का मतलब आप ये समझिए कि जिधर भी टोटल पार्टिसिपेशन है, इसका मतलब उस जो एंटिटी है उसके अंदर से एक भी सेट है वो खाली नहीं रहेगा। चार डिपार्टमेंट है तो चारों को एम्प्लॉय मिलेंगे ही मिलेंगे। पर अगर इधर वाली साइड आपके टोटल पार्टिसिपेशन नहीं है, इसका मतलब ये है कि दस में से चार एम्प्लॉय को ही डिपार्टमेंट मिले हैं, बाकी छः खाली बैठे हैं। बस आप ये समझिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। इतना समझ में आया आपको? अब देखिए इसकी टेबल कैसे बनेगी। यहाँ देखिए आप, इसकी टेबल बनती है। मैं आपको साथ साथ बताता जा रहा हूँ क्योंकि समय का अभाव है। जब भी एम्प्लॉय एंटिटी, अगर कोई एंटिटी है तो उसको हम टेबल के रूप में कन्वर्ट करते हैं। किसके रूप में? टेबल के रूप में। और मान लीजिए इस एम्प्लॉय का एक एट्रीब्यूट है एम्प्लॉय आईडी, एम्प्लॉय आईडी, इसको मैं प्राइमरी की दे रहा हूँ। आगे चलेंगे अब आप समझ जाओगे प्राइमरी क्या, फॉरेन की क्या है। डिपार्टमेंट आईडी, बस सुनते रहिए, ध्यान से देखते रहिए। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये आपका एम्प्लॉय आईडी हो जाएगा और यहाँ पे क्या बन जाएगी, एक और टेबल बन जाएगी। किसकी? इस डिपार्टमेंट, हर एक एंटिटी की एक टेबल होगी, ध्यान रखना। डिपार्टमेंट आईडी, ओके। फिर सर यहाँ से क्या क्वेश्चन आता है? सबसे पहला क्वेश्चन तो ये ही आता है कि टोटल पार्टिसिपेशन कौन सी टेबल की साइड है, कौन सी टेबल की साइड है, एम्प्लॉय या डिपार्टमेंट? डिपार्टमेंट वाली साइड में, ठीक है, वेरी गुड। ये रिलेशनशिप कौन सा दिया हुआ है सर? वन टू वन दिया हुआ है, पहचान रहे हैं आप? ठीक है, वेरी गुड। फिर देखिए एक चीज़ और यहाँ पे, अगर आपको यहाँ पे दिया होता है एक एट्रीब्यूट जो रिलेशनशिप के अंदर है, मान लीजिए यहाँ पे एक एट्रीब्यूट दिया हुआ है, है ना, मान लीजिए हावर्स, और वो जो आपके एट्रीब्यूट है वो कहाँ दिया हुआ है, आपके इस रिलेशनशिप के पास यहाँ दिया हुआ है कि भाई कौन सा एम्प्लॉय किस डिपार्टमेंट के अंदर कितने घंटे काम करता है। तो इस केस के अंदर क्या होता है, जब भी आपके फाइनल टेबल बनती है ना, तो आपको इस एट्रीब्यूट को रिलेशनशिप के पास नहीं रखना होता है। हम कोशिश क्या करते हैं, इस एट्रीब्यूट को या तो राइट साइड वाली टेबल की ओर मूव करते हैं या लेफ्ट साइड वाली टेबल की ओर मूव करते हैं। इससे फ़ायदा मिलता है कि मेरी टेबल कम बनानी पड़ती है मेरे को। ओके, अभी आप आगे चलोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी। आप ये समझिए बस कि अगर आपको वन टू वन रिलेशनशिप दिया हुआ है, एक साइड टोटल पार्टिसिपेशन दिया हुआ है, तो जो आपका रिलेशनशिप के पास अगर कोई एट्रीब्यूट है तो उसको टोटल पार्टिसिपेशन वाली साइड क्या करना है, मूव करना है। यहाँ लिख लीजिए, move towards total participation side. अब आप बोलोगे सर आप तो ये सब बता रहे हो, क्यों करना है क्यों नहीं करना है, इसको रट ले क्या? अभी रट लो, इतना टाइम नहीं है मेरे पास कि मैं आपको बता सकूं, क्योंकि DBMS अपने आप के अंदर बहुत ज़्यादा लेंदी सब्जेक्ट है, हमारे पास टाइम कम है। तो जो क्वेश्चन बन रहे हैं मैं आपको बता रहा हूँ ना यार, यहाँ से क्वेश्चन सीधे बनते हैं ना, ठीक है। तो हावर्स को हम कहाँ मूव कर देंगे, टोटल पार्टिसिपेशन वाली साइड, किसके अंदर, वन टू वन के अंदर। कब, जब एक साइड टोटल पार्टिसिपेशन आपको दिया हुआ है। तो अब यहाँ से सर क्वेश्चन क्या बनता है, यहाँ से देखिए एक क्वेश्चन तो बनता है कि मिनिमम टेबल कितनी बनेगी, मिनिमम टेबल वेरी इंपॉर्टेंट। आपको ये रिलेशनशिप दिया होगा, आपको पूछेंगे कि इसके अंदर कितनी टेबल बन सकती है, तो ध्यान रखना वन टू वन रिलेशनशिप दिया हुआ है और एक साइड टोटल पार्टिसिपेशन दिया होगा, तो कितनी टेबल बनेगी, दो टेबल बनेगी। सर कौन कौन सी, एक टेबल इसकी और एक टेबल इसकी, टोटल कितनी हो गई, दो टेबल हो चुकी है। और क्या ध्यान रखना सर, और ये आपको ध्यान रखना है कि जिस भी साइड आपने इस एट्रीब्यूट को मूव किया हुआ उस साइड आपकी क्या बनेगी, फॉरेन की, क्या बनेगी, फॉरेन की, और दूसरी वाली साइड क्या बनेगी आपकी, प्राइमरी की, प्राइमरी की, ठीक है। जिस भी साइड आपने एट्रीब्यूट मूव किया है उस साइड आपकी फॉरेन की और दूसरी वाली साइड क्या बनेगी आपकी, प्राइमरी की। देखिए अगर हम एग्जाम्पल से डिटेल से समझते तो आपको कुछ भी इस तरीके से याद रखने की जरूरत नहीं थी, वो आप सब समझ जाते हैं, पर अभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको ऐसे ही समझा सकता हूँ, है ना, ठीक है। फिर देखिए जहाँ भी जिस भी साइड आपकी प्राइमरी की है, ध्यान रखना उस टेबल को हम बोलेंगे रेफरेंस टेबल। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है रेफरेंस टेबल, और जो रेफरेंस कर रही है उसे हम क्या बोलेंगे, referencing table, referencing table, referencing table, very important है। यहाँ से जितने क्वेश्चन बनते हैं मैंने आपको सारे बता दिए, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बनता है यहाँ से। ओके, जिधर प्राइमरी की है आपकी रेफरेंस टेबल, जिधर फॉरेन की है वो रेफरेंस रेफरेंसिंग टेबल। यहाँ पे फॉरेन की क्या हो जाएगी, यही एम्प्लॉय आईडी, इस साइड आके क्या हो जाएगी, फॉरेन की हो जाएगी। सर प्राइमरी की क्या होती है, फॉरेन की क्या होती है, भाई चलेंगे आगे वन बाय वन हम पढ़ेंगे। ओके ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक तरह का और क्वेश्चन है। अगर मान लीजिए आपको यही इस तरीके से दिया होगा, एम्प्लॉय यही बना रहा हूँ मैं, वर्क्स फॉर, और ये क्या हो गया, डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट, ओके। और यहाँ पे आपका टोटल पार्टिसिपेशन, मान लीजिए आपको दोनों साइड टोटल पार्टिसिपेशन दिया हुआ है और यहाँ जो दिया हुआ है one to one, one to one relationship. इस केस के अंदर सर बताइए क्वेश्चन पूछा जाएगा कितनी टेबल बनेगी। इस केस के अंदर आपकी एक टेबल बनेगी। कितनी टेबल बनेगी, एक टेबल बनेगी। एक टेबल क्यों बनेगी कि दोनों के बीच में पार्टिसिपेशन कितना है, वन टू वन। अगर यहाँ चार एम्प्लॉय है तो चारों को चार डिपार्टमेंट मिल चुके हैं। ओके, और मान लीजिए इसकी जो आपकी प्राइमरी की है एम्प्लॉय आईडी, इसकी आपकी प्राइमरी की है डिपार्टमेंट आईडी, तो यहाँ से इस तरीके से बन जाएगी एम्प्लॉय आईडी और ये क्या हो जाएगी आपकी डिपार्टमेंट आईडी। उस केस के अंदर किसी को भी आप प्राइमरी की ले सकते हो, या इसको ले सकते हो या इसको ले सकते हो। एक ही टेबल बन रही है। ओके, एक ही टेबल बन रही है, बन रही है, ठीक है ना। और अब यहाँ से वही क्वेश्चन अरेज होता है, अगर आपको एक एट्रीब्यूट दिया हुआ होगा कहाँ पे, रिलेशनशिप के ऊपर, मान लीजिए हावर्स, तो सर अब किस साइड मूव करोगे, जरूरत ही नहीं ना, वो यहीं पे आ जाएगा, टेबल तो एक ही बन रही है, तो यहाँ पे वो एट्रीब्यूट एड ऑन हो जाएगा, ठीक है। वन टू वन के अंदर जितने क्वेश्चन बनते मैंने आपको बता दिया। टोटल पार्टिसिपेशन दोनों साइड हो तो टेबल वन बनेगी, एक साइड हो तो टेबल टू बनेगी। ओके, चलिए अब हम आगे चलते हैं। वैसे मैंने इसके बारे में जो मेरी DBMS की प्लेलिस्ट है ना, मेरे ख्याल से वहाँ बता रखा है मैंने, मेरी जो DBMS की प्लेलिस्ट है, DBMS प्लेलिस्ट है, वहाँ मैंने शायद डिटेल के अंदर समझा रखा है, तो वहाँ आप प्लीज़ एक बार रेफर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अब हम जो नेक्स्ट रिलेशनशिप पढ़ने वाले हैं वो है हमारा मेनी टू वन, ठीक है। कौन सा है, many to one, many to one, many to one बोलूँ या क्या बोलूँ मैं, वन टू मैनी। मैं भी आपको मेनी टू वन से समझाने वाला हूँ, ओके, इससे, ठीक है। सर बताइए आप मेनी टू वन के अंदर, तो वही चीज़ है, वही चीज़ हम वापस करने वाले हैं, इससे आपको चीज़ें क्या हो जाएगी, याद हो जाएगी। तो फटाफट क्विक तरीके से हम हम्म, हम्म चलिए देखिए, तो ये हो गया आपके एम्प्लॉई देखिए अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो computer science में बहुत आनंद आने वाला है आपको, बहुत बहुत बहुत। एम्प्लॉय, ये हो गया आपका रिलेशनशिप टेबल, रिलेशनशिप हो गया, ये हो गया आपकी दूसरी एंटिटी, क्या हो गई आपके डिपार्टमेंट। ओके, और जो आपको रिलेशनशिप दिया हुआ है मैनी टू वन दिया हुआ है। ओके, क्या दिया हुआ है, मैनी टू वन। और ये क्या हो गया आपका एक एट्रीब्यूट दिया हुआ है एम्प्लॉय आईडी, और ये दिया हुआ है इसका आपको डिपार्टमेंट आईडी। ठीक है, हम्म, और इस रिलेशनशिप का नाम क्या है, वर्क्स फॉर। क्या है, वर्क्स फॉर, यानी बहुत सारे एम्प्लॉय एक डिपार्टमेंट के अंदर काम कर सकते हैं, है ना, ये इसका मतलब हो गया। सर इसकी टेबल कैसे बनेगी, अब आप बताइए इसकी टेबल कैसे बनेगी। टेबल का नाम क्या रहेगा, एम्प्लॉय, और यहाँ पे इसकी फर्स्ट क्या रहेगी, एम्प्लॉय आईडी, इसकी प्राइमरी की हो जाएगी। इस टेबल के अंदर हमेशा देखना जो जिस भी टेबल है उसकी जो यूनिक की है वो हमेशा क्या रहेगी, उस टेबल की प्राइमरी की होगी। ध्यान रखना हर एक टेबल के अंदर एक प्राइमरी की हो ही होगी, होगी होगी। इस टेबल के लिए इसकी प्राइमरी की होगी, इस टेबल के लिए ये इसकी प्राइमरी की होगी। ओके, हम्म, ठीक है। तो अब आप बता सकते हैं मेरे को यहाँ पे रेफरेंसिंग टेबल कौन सी है, रेफरेंस कौन सी है, या नंबर ऑफ टेबल कितने बनने वाले हैं। देखिए हमेशा ही आपको ध्यान रखना है कि जब भी मैनी टू वन होगा उसके अंदर आपको नंबर ऑफ टेबल सबसे पहले एक एंटिटी को देना है, फिर एक टेबल दूसरी एंटिटी को देना है। उस केस के अंदर आपके नंबर ऑफ टेबल हमेशा क्या बनने वाले हैं, दो बनने वाले हैं। क्या बनने वाले हैं, दो बनने वाले हैं। ठीक है, दो बनने वाले हैं। हम्म, ओके। और आपके जो प्राइमरी की है वो किस साइड बनने वाली है, प्राइमरी की बनने वाली है आपकी वन साइड, मेनी साइड आपकी फॉरेन की हो जाएगी, और जिधर वन रिलेशनशिप है उधर आपकी प्राइमरी की बनेगी। क्यों बनेगी क्यों नहीं सर, आप याद कर रहे हो, रटा रहे हो, आपने भी ऐसा कर रखा है। नहीं मेरे भाई, टाइम चाहिए इसको समझाने के लिए, तो मैं भी आपको नहीं समझा सकता, अब याद कर लीजिए। ठीक है, तो देखिए इस साइड आपकी बन जाएगी, ये हो जाएगी आपकी प्राइमरी की, और ये प्राइमरी की रेफरेंस करेगी इस टेबल के अंदर, ये बन जाएगी आपकी फॉरेन की, ये यहाँ से रेफरेंस लेगी, यहाँ पे हो जाएगी ये फॉरेन की, यहाँ पे हो जाएगी ये प्राइमरी की। फिर एक और क्वेश्चन बच जाता है इसके अंदर कि यहाँ पे अगर आपको कोई एट्रीब्यूट दे रखा है, वही हावर्स ले लेते हैं हम, तो वो किस साइड मूव करोगे आप, मेनी साइड या वन साइड। ध्यान रखना मैनी टू वन रिलेशनशिप के अंदर अगर आपको रिलेशनशिप के ऊपर एट्रीब्यूट दिया रखा है तो आपको किस साइड मूव करना है, shift toward many side, shift towards many side. किस साइड मूव करोगे आप? मेनी साइड शिफ्ट करोगे। ओके, तो नंबर ऑफ टेबल हो गई, निकालना आ गया। मेनी टू वन के अंदर अगर एट्रीब्यूट रिलेशनशिप के ऊपर दिया हुआ है तो हम मेनी साइड मूव करेंगे, प्राइमरी की वन साइड बनेगी, फॉरेन की मेनी साइड बनेगी। और ये टेबल कौन सी हो गई आपकी, बताइए आप मेरे को? रेफरेंसिंग टेबल, वेरी गुड, अगर आप बता पा रहे हैं तो। और प्राइमरी की है जिस साइड, उसे हम क्या बोलेंगे? रेफरेंस टेबल। देखिए एक एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आए हुए डायरेक्ट, ठीक है। जब मैं आपको मैराथन कराऊंगा ना तब आपको पता चलेगा वैसे भी। और जो मैंने आपको बोला ना प्लेलिस्ट DBMS की, जाके उसको देखिए, जैसे ही वीडियो कंप्लीट करो उस प्लेलिस्ट को आप सोल्व कीजिए, आप उनके क्वेश्चन को देखिए, आपको यकीन हो जाएगा। अब हम जो नेक्स्ट के अंदर जो पढ़ने वाले हैं वो है हमारे पास मेनी टू मेनी रिलेशनशिप। क्या पढ़ने वाले हैं? मेनी। देखिए वहाँ पे है ना वन टू मेनी और मेनी टू वन एक ही तरीके से है। इसको मैं आपको एक चीज़ बता दूं, रिलेशनशिप कैसे हैं ये। अगर आपको बोलें एम्प्लॉय टू डिपार्टमेंट रिलेशनशिप कैसा है, तो कैसा है बताइए आप मेरे को? मेनी टू वन। अगर आपको बोले डिपार्टमेंट टू एम्प्लॉय रिलेशनशिप कैसा है, तो आप क्या बोलोगे? वन टू मेनी। सर कैसे क्या किया कुछ समझ में नहीं आया। देखिए भाई, employ to department, employ to department इस साइड से देखना है आपको, रिलेशनशिप कैसा है? Many to one, many to one. Department to employ, department to employ, इस साइड से देखना है कैसा relationship, one to many. Okay, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। आप क्वेश्चन पढ़ते नहीं हो और आंसर करने लग जाते हो, फिर बोलते सर ये तो गड़बड़ हो गई। भाई गड़बड़ तो होगी ना। Many to many, many to many relationship. M ratio N का मतलब है, इसका मतलब भी एम है, मैनी है, और इसका मतलब भी मैनी है। अलग बताने के लिए इसको एम रेशियो एन लिखा गया है। ओके, चलिए इसको अब हम समझ लेते हैं। तो मान लीजिए ये आपका दिया हुआ एक एम्प्लॉय एंटिटी और फिर से रिलेशनशिप बना रखा है, उसको मैं किससे बनाऊंगा? एक डायमंड से, वर्क्स फॉर, फिर रिलेशनशिप बना देता हूँ मैं यहाँ पे। ये सारे क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन करा रहा हूँ मैं सारे, है ना, मेनी टू वन। ओके, और इस केस के अंदर आपको पूछा जाएगा कि नंबर ऑफ टेबल्स कितनी बनेगी, नंबर ऑफ टेबल्स। तो ध्यान रखना टेबल कैसे बनेगी, एक टेबल इसकी बनेगी, एक टेबल इसकी बनेगी, रिलेशनशिप क्या है मेनी टू मेनी, और एक टेबल इसकी बनेगी। तो टोटल कितनी हुई, तीन टेबल। ध्यान रखना कितनी टेबल हुई, तीन टेबल। और यहाँ पे आपको दे रखा है कि एट्रीब्यूट क्या है, यहाँ पे आपको एम्प्लॉय आईडी, ये इसका प्राइमरी की है, और ये है आपका डिपार्टमेंट आईडी। इसको जब भी प्राइमरी की या की है ना, ई आर के अंदर हम इसको की बोलते हैं, तो इस की को किसे डिफाइन करेंगे, अंडरलाइन। इलिप्स के अंदर अंडरलाइन मतलब ये इसकी की है, की का मतलब क्या है, इसके अंदर हमेशा यूनिक वैल्यू आएगी। और डिपार्टमेंट की क्या है, डिपार्टमेंट, ये इसकी की है। तो हर एक एंटिटी या टेबल के साथ एक की रहेगी रहेगी, ये ध्यान रखना। टेबल कैसे बनेगी, देखिए ऐसे बनेगी। ये इसकी टेबल हो गई एम्प्लॉय की, ये हो गई आपकी इसकी प्राइमरी की, ये टेबल हो गई इसकी, क्या बना देता हूँ, डिपार्टमेंट की, और ये हो गई इसकी डिपार्टमेंट आईडी। अब जो तीसरी टेबल बनेगी वो किसकी बनेगी, आपकी रिलेशनशिप की, जिसके अंदर क्या होगा, सिर्फ दो एट्रीब्यूट होंगे, इसकी प्राइमरी की और इसकी प्राइमरी की। ये हो जाएगी आपकी एम्प्लॉय आईडी और ये हो जाएगी आपकी डिपार्टमेंट आईडी। तो देखिए यहाँ पे ये प्राइमरी की है, तो इस जगह ये कैसे वर्क करेगी, यहाँ पे तो ये प्राइमरी की की तरह वर्क करेगी और यहाँ ये फॉरेन की की तरह वर्क करेगी। डिपार्टमेंट आईडी ली है तो यहाँ तो ये प्राइमरी की की तरह वर्क करेगी और यहाँ ये फॉरेन की की तरह वर्क करेगी। ओके, और हमेशा हर एक टेबल के अंदर एक प्राइमरी की होनी चाहिए। तो अब आप बोलोगे सर ये बीच वाली जो टेबल है वर्क्स फॉर, उसकी तो प्राइमरी की है ही नहीं है भाई है। इन दोनों को हम क्या कर देंगे, कंबाइनली, एज ए कंबाइनली एक साथ ये किस तरीके से वर्क करेगी, प्राइमरी की। किस टेबल की, वर्क्स फॉर की। ये प्राइमरी की है वर्क्स फॉर की, और इसको क्या बोलते हैं हम, कंपोजिट की भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे, कंपोजिट की। क्यों, एक से ज़्यादा की का यूज़ करके हम यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हम इसको कंपोजिट की बोलेंगे। और क्या रह गया बताइए आप मेरे को यहाँ पे क्वेश्चन। सर एट्रीब्यूट दिया होगा तो रिलेशनशिप के ऊपर हमें किस साइड मूव करना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। देखिए भाई, अगर मैनी टू मैनी है और रिलेशनशिप के ऊपर अगर एट्रीब्यूट दिया हुआ है तो आपको किसी भी साइड मूव नहीं करना है। डोंट मूव एनी साइड, किसी भी साइड मूव आपको नहीं करना है, क्योंकि इसकी खुद की यहाँ टेबल बन रही है। तो यहाँ पे एट्रीब्यूट जुड़ जाएगा हावर्स, ओके, और यहाँ पे एंट्री आ जाएगी। ठीक है, <clears throat> तो टेबल कितनी बनेगी, तीन। ठीक है ना। तो देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको बता दी है रिलेशनशिप के अंदर, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं आता है, है ना। तो उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। मन लगा के पढ़ोगे तो चीज़ें ज़रूर समझ में आएगी, सर हो ही नहीं सकता कि आपको नहीं आएगी। सर और क्वेश्चन कैसे बनते हैं आप बताएंगे? हाँ बता रहा हूँ। रिलेशनशिप के अंदर आगे हम चलते हैं कि जो यहाँ पे हम एट्रीब्यूट देखते हैं, एक multi value attribute, multi value attribute. Examiner कैसे आपको गुमराह करता है ये देखिए, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट।
<clears throat> मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट का मतलब क्या हो गया, जिसके एक से ज़्यादा वैल्यू है, जिसकी एक से ज़्यादा वैल्यू है उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट। तो यहाँ एक लाइन मेंशन कर दीजिए, for multi valued attribute a new table is created, एक नई टेबल क्रिएट की जाएगी। मान लीजिए आपको ये एंटिटी दी हुई है स्टूडेंट, क्या दी हुई है, स्टूडेंट, ओके। और मान लीजिए इसके अंदर आपको दे रखा है, <clears throat> चलिए मैं आपको ये बना देता हूँ, बना फिर आप कंफ्यूज रहोगे। ये एक आपको दे रखा है एंटिटी डिपार्टमेंट, ठीक है, और यहाँ पे आपको दे रखा है स्टूडेंट का रोल नंबर और यहाँ दे रखा है उसका फ़ोन नंबर। और जो फ़ोन नंबर है वो आपका कैसा एट्रीब्यूट है, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट। कैसा एट्रीब्यूट है, मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट। और रिलेशनशिप दे रखा है इसके अंदर, चलिए मान लीजिए वन टू वन, यह डिपार्टमेंट नहीं होगा, यहाँ पे कोर्स होगा, है ना, ठीक। अब आप मेरे को बता सकते हैं इसके अंदर कितनी टेबल बनेगी। तो मैंने आपको बोला था जब भी रिलेशनशिप हो, मान लीजिए यहाँ टोटल पार्टिसिपेशन है, जब भी रिलेशनशिप वन टू वन तो कितनी टेबल बनेगी, दो, एक टेबल इसकी और एक टेबल इसकी, ठीक है। पर ये क्या सही है, यहाँ देखिए, यहाँ पे इसके साथ आपको मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट ही दे रखा है, और जब भी आपको मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट भी दे रखा हो तो उसकी एक टेबल और आपको असाइन करनी रहती है। तो इस केस के अंदर आपको नंबर ऑफ टेबल्स कितनी बनेगी, तीन बनेगी, एक इसकी, एक इसकी और एक इसकी। कितनी हो गई, तीन टेबल हो चुकी है। ध्यान रखना कैसे बनेगी सर, देखिए यहाँ पे एक तो इसकी हो जाएगी आपकी स्टूडेंट की, ये हो जाएगी आपकी स्टूडेंट आईडी, ओके, ये इसकी प्राइमरी की, एक हो जाएगी आपकी इसकी कोर्स की, ये हो जाएगी आपकी कोर्स आईडी, ओके, और एक और जो टेबल आपकी किसकी बन जाएगी, इसकी फ़ोन नंबर की बन जाएगी। किसकी बनेगी, फ़ोन नंबर की। तो यहाँ रह जाएगी आपकी फ़ोन नंबर, इसके अंदर यहाँ लिख लीजिए आप फ़ोन नंबर और यहाँ हो जाएगी आपकी स्टूडेंट आईडी। अब देखिए यहाँ पे <coughs> ये जो फ़ोन नंबर वाली टेबल है वो क्या, यहाँ इसके अंदर ये प्राइमरी की है स्टूडेंट के अंदर, और यहाँ ये किस तरीके से वर्क करेगी, फॉरेन की की तरह। कैसे वर्क करेगी, फॉरेन की की तरह, ओके। तो आपको ये ध्यान रखना है कि फ़ोन नंबर जब भी आपको मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट हो तो आपको एक टेबल अलग से और स्पेसिफाई करनी है, ओके। तो मेरे ख्याल से चीज़ आप क्लियर हो रही होगी। वीडियो को सुनते जाइए, जब आप क्वेश्चंस करेंगे, मैं फिर से बोल रहा हूँ क्वेश्चन मैंने बहुत करा रखे हैं, जो प्लेलिस्ट है DBMS की, sorry basic computer instructor 5000 question के अंदर मैंने आपको खूब क्वेश्चन करा रखे हैं, वहाँ से आपको और चीज़ें ज़्यादा क्लियर होगी। चलिए नेक्स्ट, अब इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं वो है हमारी वीक एंटिटी। क्या पढ़ने वाले हैं, वीक एंटिटी।
Weak entity. Sir weak entity क्या होती है? ऐसी एंटिटी जिसकी खुद की कोई प्राइमरी की नहीं होती है। ध्यान रखना, वीक एंटिटी की कोई प्राइमरी की नहीं होती है। तो सर वीक एंटिटी है इसका मतलब स्ट्रॉन्ग एंटिटी भी होती होगी। हाँ, अभी तक हम जो पढ़ रहे थे वो सारी स्ट्रॉन्ग एंटिटी थी, जिसकी भी प्राइमरी की अवेलेबल थी वो सारी की सारी क्या है आपकी स्ट्रॉन्ग एंटिटी। सर पहचान कैसे करेंगे, बताते हैं अभी कैसे पहचान करेंगे। एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ओके, तो मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, जैसे एक विभाग के अंदर कर्मचारी है, एम्प्लॉय है, बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं। ऑब्वियस सी बात है उन एम्प्लॉय के क्या रहे होंगे, माँ बाप भी रहे होंगे, माँ बाप भी होते ही है ना, भाई बहन भी रहे होंगे। तो आप बता सकते हो वो सारे के सारे डिपेंडेंट किसके ऊपर है, उस एम्प्लॉय के ऊपर। भाई उस व्यक्ति का क्या है, पैसे कमा के लाना और घर पे देना, तो वो सारे आश्रित किसके ऊपर है, उस एम्प्लॉय के ऊपर। अब अगर किसी विभाग के अंदर ए नाम का कोई कर्मचारी नहीं है और कोई आश्रित आके बोलता है कि भाई मैं मेरे इस महीने की तनख्वाह नहीं आई है या आ, मेरे बेटे की नहीं आई है, तो क्या उस विभाग कोई कार्रवाई कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो विभाग तभी जानता है आश्रित को जब उस विभाग के अंदर कोई कर्मचारी वर्क करेगा। कहने का मतलब ये है, मान लीजिए ये आपकी एक एंटिटी है एम्प्लॉय और ये आपका क्या है, एक रिलेशनशिप। ओके, और यहाँ पे है आपके डिपेंडेंट, आश्रित, ठीक है, यहाँ पे जगह डिपेंड्स ऑन एम्प्लॉय, ये डिपेंडेंट डिपेंड्स ऑन एम्प्लॉय के ऊपर, ठीक है। ये कोई कर्मचारी है और यहाँ पे इसकी जो प्राइमरी की हो गई एम्प्लॉय आईडी हो गई। यहाँ पे डिपेंडेंट के अंदर ये क्या हो गया, नेम, इसका एक एट्रीब्यूट है, ठीक है। तो जब भी आपके पास वीक एंटिटी होगी उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे डबल लाइन रेक्टेंगल से। ध्यान रखना, वीक एंटिटी को डबल लाइन रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट किया जाता है। और जो रिलेशनशिप है उसको भी हम डबल लाइन डायमंड, इसको हम डायमंड बोलते हैं ना, डबल लाइन डायमंड से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो इस रिलेशनशिप को अलग से नाम दिया गया है, वो है आपके आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप। क्या है? आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप। क्या है? आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप। ओके, और जो ये एम्प्लॉय है इसे हम क्या बोलेंगे, ओनर एंटिटी। ओनर एंटिटी। देखिए रेफरेंस का ध्यान रखिएगा, हम अभी रेफरेंस क्या पढ़ रहे हैं, वीक एंटिटी। तो वीक एंटिटी इसको हम क्या बोलेंगे, वीक एंटिटी। डबल लाइन जो रेक्टेंगल है उसे हम क्या बोलेंगे, वीक एंटिटी। वीक एंटिटी के रेफरेंस में जो दूसरी वाली एंटिटी है उसको हम क्या बोलेंगे, ओनर एंटिटी, या इसको हम क्या बोलेंगे, स्ट्रॉन्ग एंटिटी। स्ट्रॉन्ग एंटिटी तो हम किसे भी बोल सकते हैं, पर यह ध्यान रखना वीक एंटिटी के रेस्पेक्ट में दूसरी एंटिटी को हम ओनर एंटिटी बोलेंगे और इसको हम क्या बोलेंगे, वीक एंटिटी बोलेंगे। और हमेशा हमेशा वीक एंटिटी और उसके रिलेशनशिप के बीच में टोटल पार्टिसिपेशन होगा, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपके ऐसा नहीं है तो ध्यान रखना क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम है। टोटल पार्टिसिपेशन होगा ही होगा, मस्ट है ये, टोटल पार्टिसिपेशन होगा ही होगा। ओके, तो क्या क्या बता दिया मैंने, इसको हम बोलेंगे ओनर एंटिटी, इसको हम बोलेंगे वीक एंटिटी। कैसे पता चला, डबल लाइन रेक्टेंगल से। इसको हम बोलेंगे आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप, और ये क्या होगा यहाँ पे, टोटल पार्टिसिपेशन। अब मान लीजिए यहाँ पे कोई एम्प्लॉय है राम, श्याम, और राम के माँ बाप का नाम है मान लीजिए ए बी। तो भाई ए बी को कंपनी वाले तभी तो जानेंगे जब राम एग्जिस्ट कर रहा है, सही बात है ना। अगर राम एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो ए बी को कौन जानेगा, नहीं जानेगा ना। तो यही कहने का मतलब है कि अगर कंपनी के अंदर इनके नाम को ढूंढना होगा तो क्या करना पड़ेगा, इस एम्प्लॉय के नाम के साथ इसके माँ बाप के नाम जोड़ना पड़ेगा। तो उसे पता चल जाएगा कि हाँ राम नाम का जो एम्प्लॉय है उसके माँ बाप ये है ए और बी। इसका क्या मतलब हुआ, इनका खुद का कोई अस्तित्व नहीं है कंपनी में। अस्तित्व में जब भी आएंगे जब राम भाई साहब अस्तित्व में आएंगे। ओके, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, वीक एंटिटी। वीक एंटिटी मतलब इसकी खुद की कोई प्राइमरी की नहीं है। यहाँ पे जो नाम है उस नेम है उसको मैं डैश लाइन से शो करता हूँ। इसका मतलब क्या है, ये पार्शियल की है। पार्शियल की, पार्शियल की का मतलब ये अभी आधी अधूरी है, आधी अधूरी है। अगर इसको पूरी की बनना है तो इसको इस एम्प्लॉय राम है उसका सहारा लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा, राम का सहारा लेना पड़ेगा। तो देखिए अब आपके इसके अंदर टेबल कैसे बनेगी। ये टेबल है आपकी एम्प्लॉय और यहाँ पे आपके पास है एम्प्लॉय आईडी इस टेबल के अंदर प्राइमरी की। ओके, क्या हो गया यहाँ पे प्राइमरी की, और यहाँ पे इसके मान लीजिए एम्प्लॉय आईडी है और यहाँ पे क्या हो गया आपके पास एम्प्लॉय नेम गिवन है। यहाँ पे मैंने लिख लिया आपके पास एम्प्लॉय नेम। अब दूसरी टेबल के अंदर कैसे बनेगा, डिपेंडेंट की टेबल, डिपेंडेंट, डिपेंडेंट के अंदर ये हो गया आपके पास नेम, और ये नेम हो गया मान लीजिए ए बी। अब आप बताओ ए बी खुद को पहचान सकते हैं क्या? नहीं, उसके लिए आपको इस एम्प्लॉय आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। तो बस इस एम्प्लॉय आईडी फील्ड को यहाँ लिख लीजिए, ओ सॉरी यहाँ हो जाएगा, और ये कैसे वर्क करेगा, एज अ यहाँ पे ये प्राइमरी की हो जाएगा और यहाँ पे ये फॉरेन की हो जाएगा। तो जो भी इसकी एम्प्लॉय आईडी है वन है मान लीजिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन वन। अब पहचान में आ गया कि भाई ए बी जो माँ बाप है वो किस एम्प्लॉय के हैं, इस राम वाले भाई साहब एम्प्लॉय के। इसका नाम लिख लीजिए यहाँ पे राम। समझ में आ गई बात? तो इस केस के अंदर पहले जो ये की थी ना नेम, वो क्या थी आपके पार्शियल, पर अब ये दोनों पार्शियल, पर अब ये दोनों एट्रीब्यूट मिल गए, क्या बन गए आपके प्राइमरी की बन गए। क्या बन गए आपके प्राइमरी की, किस टेबल की, डिपेंडेंट टेबल की। वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहा हूँ मैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट। ओके, समझ में आ रही है आपको बात? मेरे ख्याल से आ रही होगी, ठीक है। इससे रिलेटेड, और अब यहाँ पे इसको आप ये भी बोल सकते हो सर ये तो कंपोजिट की हो गई, हाँ हो गई, ये कंपोजिट की भी हो चुकी है। अब इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं वीक की से रिलेटेड, वो आप लिख लीजिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो वो मैं आपको लिखवा देता हूँ। डायरेक्ट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट लिखिए। If an entity is weak entity then it should definitely, if an entity is a is an weak entity then it should definitely in total participation, in total participation in identifying relationship. जो हमने पढ़ा है वही मैं आपको वर्ड्स में लिखवा रहा हूँ, आइडेंटिफाई, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट वर्ड के क्वेश्चन आते हैं UGC NET और सेट के अंदर। आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप। सेकेंड पॉइंट क्या हो जाएगा आपके पास, यहाँ लिखिए but if there is total participation it does not mean that entity is weak. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि देखिए अगर वीक एंटिटी है तो उसका जो आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप होगा ना भाई, अगर वीक एंटिटी है तो उसके अंदर टोटल पार्टिसिपेशन होना मस्ट है। पर अगर किसी के अंदर टोटल पार्टिसिपेशन, इसका मतलब जरूर नहीं कि वो वीक एंटिटी हो। यहाँ पे हमने देखा ना अभी बहुत सारे एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टोटल पार्टिसिपेशन लगा रखा है, इसका मतलब मैंने यहाँ बोला थोड़ी था कि ये वीक एंटिटी नहीं, ये स्ट्रॉन्ग एंटिटी है। तो दोनों को समझिए, अगर टोटल पार्टिसिपेशन इसका मतलब जरूर नहीं कि ये वीक एंटिटी है, पर अगर वीक एंटिटी है इसका मतलब टोटल पार्टिसिपेशन होगा ही होगा। ये इसके अंदर आपको समझा रहा हूं मैं। ओके, चलिए फिर देखिए नेक्स्ट के अंदर थर्ड पॉइंट देखिए क्या है, weak entity does not have a primary key, it has a partial key. ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, weak entity does not have a primary key, it has partial key. Weak entity के प्राइमरी की नहीं है, इसके पार्शियल की है। ओके, यहाँ लिखिए फिर strong entity have primary key, strong entity के प्राइमरी की होता है। ओके, फिर देखिए weak entity must have total participation, ये हमने बात कर ली है यहाँ पे। Strong entity may have total part, चलिए लिख लीजिए क्योंकि ये ट्रू और फॉल्स के रूप में भी आ जाता है, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन के रूप में ना, ट्रू फॉल्स तो आपके आता ही नहीं है। Weak entity must have total participation, इसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ यार, है ना, आप सब समझदार हैं, आईटी के बंदे हैं, टेक्निकल बैकग्राउंड से, तो आप समझ जाइए। स्ट्रॉन्ग, आपको ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्ट फॉर्म का यूज़ करना चाहिए, आप नॉन टेक्निकल नहीं हो ना। Strong entity may have total participation, तो आप ये बताइए लास्ट दोनों लाइन ट्रू है false. Weak entity must have total participation, weak entity के टोटल पार्टिसिपेशन होना चाहिए, बिल्कुल true. Strong entity may have total participation, yes true. Strong entity के टोटल पार्टिसिपेशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, मे लिखा हुआ है यहाँ पे, मस्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे मे हो जाता तो weak entity may have total participation, क्या हो जाती है sentence false. Strong entity must have total participation, sentence क्या हो जाता फॉल्स। शब्दों का खेल है भाई, शब्दों का कंसेप्ट क्लियर रखो, चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी और अपने आप ही आपके क्वेश्चंस निकलने लग जाएंगे। ओके, तो चलिए इस सेशन के अंदर हम आगे बढ़ते हैं और आज तो चर्चा करते हुए तिरपन मिनट भी हो चुके हैं और पता भी नहीं चला हमें, ना। ओके, तो अब धीरे धीरे आपको मज़ा भी आ रहा होगा। हम्म, फिर देखिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको लिखवा देता हूँ। सिम्बॉल्स, Symbols use to represent ER diagram. ER diagrams को रिप्रेजेंट के लिए किन किन सिंबल्स का यूज किया जाता है, ठीक है। तो मैं फटाफट लिखा रहा हूँ आपको, डायरेक्ट बना रहा हूँ है ना, मैं इनके वो लिख नहीं रहा हूँ। रेक्टेंगल मतलब क्या हो गया आपका एंटिटी, ठीक है। नेक्स्ट हो गया इलिप्स, इसको हम क्या बोलते हैं, इलिप्स। इसका मतलब क्या होता है, एट्रीब्यूट। ओके, ये क्या हो गया आपके पास, डायमंड। डायमंड का मतलब क्या हो गया, रिलेशनशिप। ध्यान रखना, रेक्टेंगल, इलिप्स, डायमंड, मैं नाम नहीं लिख रहा हूँ। फिर double line ellipse, double line ellipse, इससे आपको क्या पता चलेगा, ये जो एट्रीब्यूट है कैसा है, multi valued, multi valued attribute. Okay, फिर डैश इलिप्स, डैश इलिप्स का मतलब क्या हो गया, डिराइव्ड एट्रीब्यूट। क्या हो गया, डिराइव्ड एट्रीब्यूट। ओके, इसके बाद देखिए आपके पास और क्या हो जाएगा, डबल लाइन रेक्टेंगल, ये इसका मतलब क्या हो गया, वीक एंटिटी। क्या हो गई, वीक एंटिटी। फिर नेक्स्ट, अगर यहीं पे अगर आपको डबल लाइन डायमंड दिया हुआ है, इसका क्या मतलब है, Identifying relationship, identifying relationship, identifying relationship. Okay, और आपको इस तरह से दे रखा है और बीच में लाइन कर रखी है, इसका मतलब क्या है, ये की एट्रीब्यूट। क्या है, की एट्रीब्यूट। या क्या हो सकता है, आप प्राइमरी की डिटरमाइन कर रहा है। फिर अगर आपको इलिप्स दिया हुआ है और बीच में डैश लाइन दी हुई है, इसका मतलब ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, पार्शियल की। कहाँ होती है पार्शियल की, वीक एंटिटी के अंदर। ओके, ठीक है, और देखिए आगे चलते हैं हम। फिर यहाँ पे देखिए नेक्स्ट, यहीं पे ले लीजिए आप, अगर इस तरीके से कुछ दे रखा है, एक एंटिटी है और यहाँ पे एक रिलेशनशिप बता रखा है, तो ये क्या बताएगा आपके, टोटल पार्टिसिपेशन, टोटल पार्टिसिपेशन। यहाँ पे टोटल पार्टिसिपेशन क्या चीज़ बता रही है, ये है ना, ये अलग लिख लेता हूँ, ये अलग तरीके से बता देता हूँ। ओके, फिर हम्म और ellipse connected with other ellipse, ये इलिप्स है और ये दूसरे इलिप्स से क्या है आपके कनेक्टेड है। ये किस तरह का हो गया आपका कंपोजिट एट्रीब्यूट, कंपोजिट एट्रीब्यूट क्या हो गया, कंपोजिट एट्रीब्यूट। ओके, चलिए तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे, इसके साथ और भी इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं वो भी हम देख ही लेते हैं साथ साथ। हम्म इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट हम देख लेते हैं। फिर से कह रहा हूँ प्ले लिस्ट आप जरूर देखिए, basic computer structure, senior computer structure, 5000 questions की। वहाँ पे मैंने इतने क्वेश्चन करा रखे कि आपको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, उन क्वेश्चन को करोगे जितने ही आपका काम हो जाएगा। और ये जो वीडियो है इसके लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, तो वो आप क्वेश्चंस कीजिए जिससे भी आपको सारी चीज़ें याद हो जाएगी। ओके, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जाइए उसका यूज़ कीजिए। एडवांस ई आर डायग्राम्स के अंदर देखिए, वैसे ये आते नहीं इतने, पर तो भी आप लिख लीजिए। अगर यहाँ पे सर्कल है और ये एक डंडा है, इसको हम क्या बोलेंगे, ऑप्शनल वन, है ना, ऑप्शनल वन। फिर मान लीजिए यहाँ पे फिर से ये सर्कल है और यहाँ पे इस तरीके से तीन लाइन है, ये क्या हो जाएगा, ऑप्शनल मेनी, क्या हो जाएगा, ऑप्शनल मेनी। फिर यहाँ पे आपके पास फिर से वही चीज़ है, ये इस तरह से डंडा आ जाएगा और फिर से एक ये है, ये क्या हो जाएगा आपके पास, मैंडेटरी वन, मैंडेटरी वन। और फिर से यही केस हो जाएगा, ऑप्शनल की जगह वन, ये डंडा आ जाएगा। और फिर क्या हो जाएगा, ये ये क्या हो जाएगा आपके मैंडेटरी मेनी, क्या हो जाएगा, मैंडेटरी मेनी। फिर ये फिफ्थ के अंदर क्या हो जाएगा आपके पास, ये है आपके पास डायमंड और इसके साथ इस तरीके से बना हुआ है दोनों साइड एरो, ये क्या हो जाए आपके पास वन टू वन रिलेशनशिप, क्या हो गया, one to one relationship. Okay, और इसके साथ आपके पास कुछ इस तरीके से आ गया, ये आपको एक रिलेशनशिप दिया हुआ है, ये आर और ये आर, और यहाँ पे लिखा हुआ स्टार, ये हो, ये आपके पास कुछ इस तरीके से हो, ये आपकी एंटिटी। ओके, और डायरेक्ट एंटिटी से एंटिटी कनेक्टेड, ध्यान रखना, और इस तरीके से बता रखा हो ये, ये क्या हो गया आपके मैनी टू मैनी, क्या हो गया, मैनी टू मैनी। ओके, हम्म, ठीक है। और इसके अंदर क्या हो गया, यही सेम केस हो गया आपके पास, ये दिया हुआ है आपके रिलेशनशिप आर और कुछ भी नहीं दिया हुआ है, ये आपको इस तरीके से दिया हुआ है एक एंटिटी और यहाँ पे दी हुई है आपके पास दूसरी एंटिटी ये आर। तो ये क्या हो गया आपके पास वन टू वन, ये और ये। ओके, तो ये जो कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स है आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे ये है ऑप्शनल, ऑप्शनल का ओ आ जाएगा और यहाँ मैंडेटरी को हम वन यूज़ कर रहे हैं, बाकी तो मैनी के लिए हम तीन लाइन का यूज़ कर रहे हैं और वन के लिए वन यूज़ कर रहे हैं। यहाँ वन टू वन को हम एरो से डिजाइन डिफाइन कर रहे हैं। यहाँ हो गया आपके मैनी टू मैनी और ये हो गया वापस वन टू वन, है ना। तो वन टू वन हमने दो तरीके से डिफाइन किया, एक ये, एक ये और एक ये। ओके, तो ये आपको एडवांस ई आर के अंदर याद रखना है। किसके अंदर? एडवांस ई आर डायग्राम के अंदर। हम्म, चलिए अब हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हम डिग्री ऑफ रिलेशनशिप। क्या पढ़ने वाले हैं? Degree of relationship. आज हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। देखिए आपको फास्ट लग रहा होगा पर समय को देखते हुए हमें थोड़ा जल्दी करना जरूरी है, है ना। हम क्या कर रहे हैं, Crash course, डिटेल कोर्स भी मैं लेके आऊँगा बहुत ही जल्दी। एक बार जो हमारे स्टूडेंट है उनको मैं चाहता हूँ कि कैसे न कैसे वो पास हो जाए SET exam. Degree of relationship, degree of relationship, है ना। डिग्री ऑफ रिलेशनशिप का मतलब क्या हो गया, नंबर ऑफ एंटिटी एसोसिएटेड और पार्टिसिपेटेड, एसोसिएटेड और participated in particular relationship, in particular relationship. इसको हम क्या बोलेंगे, इसकी डिग्री बोलेंगे। वैसे डिग्री की डेफिनेशन मैंने आगे भी लिखवा रखी है आपको पहले। तो यहाँ पे जो होती है वो तीन चार तरह की होती है। देखिए कौन कौन सी, सबसे पहले आपकी होगी यूनरी, या हम इसको क्या बोलेंगे, रिकर्सिव रिलेशनशिप। <clears throat> क्या बोलेंगे, यूनरी और रिकर्सिव रिलेशनशिप। इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे इस तरीके से, यहाँ क्या रेक्टेंगल हो गया और यहाँ पे ऊपर वाली साइड फिर से हमने रेक्टेंगल बना दिया। इसको हम क्या बोलेंगे, यूनरी रिलेशनशिप। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल से हम कैसे समझाएंगे, देखिए मान लीजिए मैं एक बार ये बना देता हूँ तो फिर मैं आपको जल्दी से इसको समझा पाऊँगा। ये हो गई आपकी एक एंटिटी जो हो गई आपकी एम्प्लॉई, और यहाँ पे हो गया एक आपका रिलेशनशिप, और वो रिलेशनशिप क्या होगा, इस तरीके से जा रहा है, यहाँ से जा रहा है इस तरीके से, और यहाँ से निकल के वापस कहाँ जा रहा है, इसी एंटिटी के अंदर। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये मैनेजर, ठीक है, और ये हो जाएगा आपके सुपरवाइजर्स, और ये हो जाएगा आपके सबॉर्डिनेट, और रिलेशनशिप है आपका वन टू मैनी। देखिए रिकर्सिव या यूनरी रिलेशनशिप का मतलब ये है कि भाई एक ही टेबल है, एक ही टेबल कौन सी, यहाँ पे एम्प्लॉय, और वो ही टेबल खुद से रेफरेंस ले रही है, उसे हम बोलेंगे यूनरी रिलेशनशिप। एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन होता है, आता है कि क्या टेबल खुद से रिलेशनशिप बना सकती है? हाँ बना सकती है जरूर। एग्जाम्पल समझिए, मान लीजिए ये डिपार्टमेंट है, इसके अंदर बहुत सारे एम्प्लॉय है, तो देखिए जो मैनेजर होगा उनमें से कोई एम्प्लॉय होगा ना, तो इसको डिफाइन कर दिया आपके इसका मैनेजर। अब ये मैनेजर क्या कर रहा है, बाकी सारे जो एम्प्लॉय है उसके ऊपर क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है। पर ये मैनेजर मोटे तौर पे देखे तो इस डिपार्टमेंट का एम्प्लॉय ही तो है। वही चीज़ इसके अंदर बता रखी है कि इस एम्प्लॉय के अंदर, इस डिपार्टमेंट के अंदर एम्प्लॉयज है, उनमें से एक मैनेजर है, वो सुपरवाइज किसे कर रहा है, जो भी इसके अंदर सबॉर्डिनेट एम्प्लॉय है। तो इस तरह का रिलेशनशिप क्या कहलाता है आपका, यूनरी या रिकर्सिव रिलेशनशिप कहलाता है। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या हो गया आपका, बाइनरी रिलेशनशिप। क्या हो गया, बाइनरी रिलेशनशिप। बाइनरी रिलेशनशिप इसका मतलब ये हो गया, ये है आपका एम्प्लॉय। एक रिलेशनशिप के अंदर अगर दो एंटिटी पार्टिसिपेट कर रही है उसे हम बोलेंगे बाइनरी रिलेशनशिप। तो यहाँ जो रिलेशनशिप है वो कौन सा आपका बाइनरी। यहाँ देखिए एक एम्प्लॉय है और एक डिपार्टमेंट है और बीच में इसका रिलेशनशिप है। ओके, इसी प्रकार से नेक्स्ट देखिए क्या होता है आपके पास, टर्शरी रिलेशनशिप। क्या हो गया, टर्शरी, टर्शरी या टर्नरी भी बोलते हैं ना, टर्नरी रिलेशनशिप। इसके अंदर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएंगे, सीधी सी बात है। ये हो गया आपका एम्प्लॉय, ये हो गया इसका रिलेशनशिप, ये हो गया इसकी एंटिटी डिपार्टमेंट, और मान लीजिए यहाँ पे जो एक और एंटिटी है वो है आपकी प्रोजेक्ट, ये हो गई तीसरी। तो इस तरह के रिलेशनशिप को हम क्या बोलते हैं, टर्नरी। एक एम्प्लॉय है जो किसी डिपार्टमेंट के अंदर काम कर रहा है, वो कौन से प्रोजेक्ट के ऊपर वर्क कर रहा है, तो इन तीनों को ये जो रिलेशनशिप है हैंडल कर रहा है, और इसको क्या बोलता हूँ मैं, वर्क्स फॉर। इस रिलेशनशिप का नाम क्या है, वर्क्स फॉर। तो इसे क्या बोलता हूँ मैं, टर्नरी रिलेशनशिप। इसी प्रकार क्या हो जाएगा आपके पास, एन एरी रिलेशनशिप। क्या हो जाएगा, N ary relationship, N ary relationship. इसका क्या मतलब हो जाएगा आप ही बता दीजिए आप अब तो मेरे को। एन एरी का मतलब क्या हो गया, एक से ज़्यादा। तो क्या हो गया, ये आपके रिलेशनशिप हो गया, और यहाँ से क्या हो गया आपके बहुत सारे entity connected, E one, E two, E three, बहुत सारे सो ऑन, इस तरीके से क्या होता है ई एन। तो इस रिलेशनशिप को मैं क्या बोलता हूँ, एन एरी रिलेशनशिप, मतलब more than three entity participating, participating, okay, more than three employee participating, इसे मैं क्या बोलूँगा, एन एरी रिलेशनशिप। चलिए, तो कितना टाइम हो गया आज हमको पढ़ाना, तो वैसे और भी है, एक छः हो गया है, ठीक है। तो उम्मीद है वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है आज की, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम के अंदर, और आपने मेरे ख्याल से वीडियो शुरू से लास्ट तक ज़रूर ज़रूर अटेंड किया होगा। देखिए वीडियोस को आप देखते जाइए, मैं पीडीएफ भी डाल रहा हूँ, अगर आपको लगता है वीडियो देखना प्रॉब्लम हो रही है तो पीडीएफ आप ज़रूर देखिए। अगर आपको लग रहा है उसके अंदर किसी पॉइंट या पार्ट के ऊपर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियोस आप ओपन कीजिए और उसको वहाँ से देखना चालू कर सकते हैं आप। ओके, तो कुछ स्पेशल केसेस हैं उसको भी हम देख ही लेते हैं, ताकि अगली बार से हम फंक्शनल डिपेंडेंसी वाला टॉपिक है वो बिल्कुल ज़ोरों शोरों से कर सकते हैं। वैसे मेरा कंप्यूटर मुझे लग रहा है अब हैंग हो रहा है, है ना, तो मेरे ख्याल से मुझे रुक जाना चाहिए, क्योंकि ये मुझे लग रहा है अब हैंग हो रहा है, तो ऐसा नहीं हो कि जितना भी मैंने पढ़ाया वो सारा का सारा चला जाए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। टेस्ट सीरीज जाइए computer4quant ऐप है, उसके अंदर देखिए DBMS की प्लेलिस्ट है, उसको वॉच कीजिए। Basic Computer Instructor 5000 question की सीरीज है, उसको वॉच कीजिए। अगर आप सही में SET NET की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं ये आपसे वादा करता हूँ इस 2023 के अंदर आपके सेट तो भी हो ही जाएगा, सेट एग्ज़ाम को भी क्लियर कराने की पूरी कोशिश करूँगा आपके, और नेट एग्ज़ाम भी आपका क्लियर करवा के ही रहूँगा, अगर आप मेरे साथ उतनी मेहनत करोगे जितनी मैं कर रहा हूँ, है ना। क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे, दिन रात चेकना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। चलिए कंप्यूटर बंद हो जाए उससे पहले आप अभी तक भी मेरे साथ हैं तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.